शलब आसन शलब एक संस्कृत शब्ध है जिसका हिंदी में अर्थ है पतंगा या टिड़ा इस आसन को करने के लिए सबसे पहले आपको मकरासन की मुद्रा में आना होगा जिसके लिए आप जमीन पर पेट के बल लेट जाएं और अपने पैरों को एक दूसरे से दूर रखें अपने माथे को अपने हथेलियों पर रखें और अपने शरीर को आराम दे अब मकरासन से आगे बढ़ते हुए अपने दोनों पैरों को आपस में जोड़ें अब अपने दोनों हाथों को अपने शरीर के समीब इस तरह रखें कि आपकी हथेलियां आस्मान की ओर हो और आपकी ठोड़ी जमीन पर हो एक गहरी सास लेते हुए सिर्फ अपने नितंब यानी कूलों की मानस्पेश्यों के सहारे अपने पैरों को जमीन से उपर उठाएं आप अपने पैरों को सिर्फ उत्रा ही उपर उठाएं जितना आप बिना अपने घुटनों को मोड़े उठा सकें आप पेरों को उपर उठाए रखने के लिए अपनी पाहों का सहारा ले सकते हैं, जिससे आप अपने शरीर को स्थिर रख सके हैं। अब इस स्थिति में सामाने रूप से सांस लिए और छोड़ें। और 10 से 20 सेकंड तक आराम से रहें। ये आसन सायाटिका एवं पीट के नि नियमित रूप से करने पर जांगों की चर्वी घट्टी है और वजन कम होता है। ये आसन हमारे पेट के लिए भी लापकारी है और पाचन क्रिया में सहायक सिद होता है। गर्भवती महिलाओं, पेप्टिकल्स, हरनिया, हाई बीपी और रिदय के रोग्यों को ये आसन न चाहिए। दस से बीच सिकेंड तक इस थिति में रहने के बाद सांस छोड़ते हुए धीरे धीरे टांगों को वापस जमीन पर ले आए। अब मकरासन में आने के पश्चात विश्राम करें। ये आसन आपके मानसिक तनाव और ठकान को भी दूर करता है।